अब देखें, घर से निकले तो मौसम बिल्कुल साब था, लेकिन रोड पर आते ही कितनी धुंद बढ़ गई है, इसलिए जब भी आप धुंद के मौसम में घर से निकलें, तो टाइम से पहले ही निकलें, क्योंकि कभी भी धुंद अधिक से दिख्छा सकती है. यह ट्रेला जिसके पिछे कोई लाइट नहीं है, अचाननक आ गया, ऐसे में बड़ी तिकतों का सामना करना पड़ता है, और डिवाइडर के साथ से चल रहा है, यह भी एक साइड है बस, यह फोग लाइट होने चाहिए, यह ट्रक के पिछे भी जो साइड मज़री, कुछ ट्रक या ट्रेले ऐसे होते हैं, उनके पिछे लाइट ही नहीं होती, और फोग में वो दिखाई नहीं देते, जिसमें एक्सिडेंट की समभावना पड़ जाती है, अब बीश की स्पीड से चली होई है, गाड़ी, बीश या बाइश पर, बीश बाइश में भी कितना रिस्क है देख लो, कुछ लोग तो ऐसे मौसम में भी 60-70 तक बगाते हैं, जो की बड़ा रिस्क बन जाता है, अब देखे घर से निकले तो बिलकुल मौसम साब था, अचानक धूंद बढ़ गई, कुछ लोग कहते हैं, डिवाइडर के साथ चलना सुरक्सित रहता है, लेकिन अगर कोई ट्रक है, ट्रेला है, या ट्रेली के पीछे, मैंने काफी ट्रक भी देखे जिन के पीछे पोगलाइट है यह नहीं, अगर वो ऐसे में खराब हो जाते हैं, डिवाइडरी के साथ, तो पीछे आने वाले बान, और टेक कहां से करेंगे, और वो दिखाई भी नहीं देंगे, ऐसे में एक्सिटेंट का खत्रा बढ़ जाता है, छोटी काटी को तो आदमी धकाई तैदी लगा के भी साइड में कर सकता, लेकिन बड़ा ट्रक तो या ट्रेली तो साइड भी नहीं हो सकती, इसलिए अपनी लैन में चलें, और सुरक्सीत चलें, और सुरक्सीत रहे में, जाय है, रामजिर सिन सांगवाण, दिली ट्रैफिक पूलसी, जाय हिंदू!